एविविवन विल्कम बेक तो मैं फॉन्टेशन क्लासे स्विए टाम क्लासे तो गैस साड़े साथ बच चुका है और साड़े साथ पुझे डेली आप लगाते हो वाल लाइन टेस्ट ठीक है और आज है आपका टेस्ट नम्मों 41 ठीक है तो चलिए बिना समय को गवाएं स्टा सब्सक्रास को पार को कहां दफनाया गया था तो काबूल में दफनाया गया थी और ये उसकी इच्छा थी। अगला कुसे नाइजर नदी किस महादेश में बहती है। कहां बहती है? ये अफरीका में बहती है। नाइजर नदी कहां की है? अफरीका की बहुत ही इंपोर्टेंट नदी है। और अफरीका में भी अगर आपसे पूछा जाए तो पस्चिमी अफरीका में इसका जो बहुत छेत्रे मिलनी वो बिलॉंग करता है अलग को से नाइजर नदी का मोहना कहा है नाइजर नदी जो अफरीका में बहती है इसका मोहना कहा है इसका मोहना का है, मोहना यानि माउट, ज़ली बताओ, का है, यह गईना की खाड़ी, का है, गईना की खाड़ी, ठीक है, गईना की खाड़ी में इसका मोहना है, कौन सी नदीका, नाईजर नदीका, अगला को से नहें, अनपुर्णा परवस सिखर कहा इस्ती थे, काई स्थीत है अनपुर्णा अनपुर्णा नेपाल में स्थीत है अगला कुशन है केपी नहर आंद परदेश को किस राज से जोड़ता है केपी नहर नाम आपने सुना होगा आंद परदेश को किस राज से यह जोड़ता है तो आंद परदेश और तमिल नाडू को यह भारत ने सबसे पहले बनाया था और यह पाइलेट रही थे यह लक्ष ठीक है इससे मुझे याद आया कल मैंने आपको एक क्वेशन पढ़ाया था भारत का प्रतम उपगर ठीक है तो वहां पर मैंने आफर आपको रोहिनी बताया थीक है थोड़ा दो वहां पर टाइपिंग करता और क्वेशन को बताने के टाइम में भी मुझे याद नहीं रहा आपको पता होना चाहिए रोहिनी जो है वह भारत का प्रतम ऐसा उग्रह है जो स्वदेश सी अउग्रह भी है और स्वदेश की धरती से भी इसको लॉंच भी किया थीक है सबसे पहला जो उग्रह है वह जिसको लॉंच रहा नहीं किया था तो आपका जो वहां पर क्वेशन है थोड़ा सा एयरा था भारतिया होगा ठीक है भारतिया भूमी से जिसको लॉंच किया गया तो वह होगा रोहिनी ठीक है उसको थोड़ा सा धियान रखना उसका अगला कुशन है यक्चगान किस राज का परसिद्द लोग निर्थ है कहा का है यह करनाटक का करनाटक का परसिद्द लोग निर्थ है यक्षगान अगला कुछ ने अध्योगिक रूप से पॉलिथीन का निर्मान किसके बहुली करन से होता है अध्योगिक रूप से पॉलिथीन का निर्मान किसके बहुली करन से होता है जली बताओ किसके बहुली करन से पॉलिथीन का निर्मान होता है ठीक है अगला को सेने डेन्मार की राजधानी कहा है डेन्मार की राजधानी कहा है डेन्मार की राजधानी कहा है यह कोपेंगें कोपेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे यह मैंने आपको बताया था, फिर से मैं पूछ रहा हूँ, ताकि आपका यह clear हो जाए, tripsin का निर्मान कहा होता है, अगर कोई भूल गए हो, तो इसको आज याद रख लेना, कहा होता है, यह अगर नास में इसका निर्मान होता है, ठीक है, और मैंने आपको बताया था, कि tripsin का निर्मान, tripsin के form में नहीं होता है, बलकि यह एक inactive form में होता है, ठीक है, जिसका नाम है tripsinogen, ठीक है, उसके बद जब यह small intestine में जाता है, तब यह activate होता है और तब हम लोग इसको ट्रिफ्सीन के नाम से जानते हैं अलग किसे ने cryolite किस दातू का ask है किसका ask है cryolite तो cryolite जल्दी बतो आपने पहले भी पढ़ रखा है यह aluminium का ask है किसका है cryolite aluminium का ask है अलग किसे ने black pagoda कहां इस्तीत है black pagoda कहां इस्तीत है black pagoda कहां इस्तीत है जल्दी बताओ तो black pagoda जो है वह सूरी मंदीर है और यह हमारे अदेश में ही है odisa में इस्तीत है odisa में इस्तीत है black pagoda ठीक है इसको कुनार का सूरी मंदीर के नाम से हम लोग जानते है अगला कुसे ने मद्य कालीन भारतिया इत्यास में अस्थाई सेना रखने वाला परसीद सासक कौन था? मद्य कालीन भारतिया इत्यास में अस्थाई सेना रखने वाला परसीद सासक कौन था? ये था अलाउदीन कौन था? अलाउदीन खिलजी था ठीक है? जो अस्थाई सेना रखने के लिए परसीद था ठीक है? अगला कुशन है breast stroke sabd किस खेल से समन्दीत है breast stroke sabd breast stroke sabd किस खेल से समन्दीत है तो ये तैराकी से समन्दीत है किसे समन्दीत है? तैराकी से याने swimming से अगला कुशन है अल्पना चित्रकारी किस रासे समंदीत है अल्पना चित्रकारी नाम तो आपने सुना होगा अल्पना ये एक चित्रकारी के जो फ्लोर पे किया जाता है ठीक है और ये वेश्ट बंगाल से समंदीत है कहां से वेश्ट बंगाल से पस्चिम मंगाल का यह बहुत ही परसित चितकारी है अगला कुछ ने आएने अकवरी किस ने लिखा था यह तो सब को आना चाहिए कौन है वो? वो है अबूल फजल ठीक है? आएने अकवरी अबूल फजल ने लिखा था अगला कुछने मंदाकिनी किस नदी की सहयक नदी है तो मंदाकिनी जो है वह अलक नंदा की सहयक नदी है इसकी अलक नंदा ठीक है अलक नंदा मंदाकिनी अलक नंदा की सहयक नदी है अगला कुछने मंदाकिनी का उद्गम किस हिमनत से हुआ है मंदाकिनी का उदगम किस हिम्नत से हुआ है किस हिम्नत से हुआ है यह हुआ है चारावारी क्या है हिम्नत का नाम है चारावारी ठीक है यह दखना चारावारी हिम्नत से मंदाकिनी का उदगम हुआ है श्रक्रीक रेखा किस भारतिया चेत्र चीतग है। तो सर्क्रीक रेखा ये सबसे वेष्ट में इस्तित है। और वेश्ट में अगर इस्तितत गुजरात में होगा गुजरात में कहां तो कच के रन में कच के रन में ठीक है अलग है भारतिया पूरा तत्तु सर्वेक्षन विभाग संस्थान कहां इस्तित है यह स्थीत है यह बिरोजगारी समंधी जो भी आकड़ा हूँ इसको कौन इखटा करता है कौन है यह नस्तो कौन है नस्तु फिए ञासो कि उसका फूल फॉर्म क्या होता है ऐसका होता है निस्टब क्या होता है निस्टनल सेम्पल सर्वे ओफिस किया पूछी आप तो आपका आंसर उसमें भी कई बार नस्तो ही मिलेगा ठीक है एक्चुली में यह जो ministry है Ministry of Lever and Unemployment उसके तर्थ यह काम करता है और यह आंकडा नस्तो ही कठा करता है उसके बार Ministry of Lever and Unemployment इसको पबलीज करता है लेकिन बहुत जगा आपको मिलेगा इसको पबलीज भी नस्तो ही करता है अगर Ministry of Lever and Unemployment नहीं रहे तो आपका आंसर नस्तो सही होगा ठीक है अलग उसने वानर सेना और मंजरी सेना का सम्बंद किस अंदोलन से था वानर सेना और मंजरी सेना वानर सेना और मंजरी सेना इसका संबन्द किस अंदोलन से है किस अंदोलन से है इसका संबन्द सौविने अबग्या अंदोलन से ठीक है यह वानर सेना क्या था यह बच्चों का सेना था ठीक है इसको वानर सेना का नाम दिया गया जो बच्चों को पाटिस्पेट इसमें करना था और मंजरी सेना किया है यह है जो लड़कियां इसमें सामीर हुई ठीक है उनके लिए एक नाम दिया गया मंजरी सेना क्लियर है इसको आपको याद रखना है अलग उसने हवा का वासुगहनत कितना होता है हवा का वासुगहनत कितना होता है हवा का वासुगहनत कितना होता है यह होता है 14.4, कितना होता है 14.4, कई जगह आपको 14.5 भी मिल सकता है, ठीक है, 14.4 होता है हवा का वास्प गनत, अलाक उसने बिजली के चमकने पर कौन सी गैस उत्पन होती है बिजली जब चमकता है उस वक्त कौन सा गैस उत्पन होता है कौन सा गैस है वो है NO2 ठीक है NO2 गैस उत्पन होता है जब बिजली चमकती है अब प्राइड के जलिया विलियन की प्रिकिर्ती कैसी होती है अमोनियम क्लोराइड को अगर आप पानी में मिलाते हो तो एक सल्वेशन का निर्मान होगा आपको बताना है उसका प्रिकिर्ती उसका नेचर के साहत है एसेड क्या बेसिक 000 मैंने ऑप्षान देदी आपको आप तो तुक्का लगा लो कोई भी एक तुक्का लगा तोगे ठीक है इसका और चर्र जो हता है वहлем एक्सीड कुATOR होता है कौन है अब बताओ इंडिया हाउस किस ने बनाया था इंडिया हाउस के निर्मान करता कौन है जली बताओ इंडिया हाउस के निर्मान करता कौन है तो यह है स्याम जी क्रिष्न वर्मा क्या है नाम इनका इनका नाम है श्याम जी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस का निर्मान किया था लंडन में अगला कुष्ण ने इंडिया हाउस का निर्मान कब हुआ तो आपने देखा लंडन में इसका निर्मान हुआ था और स्याम जी कृष्ण वर्मान ने इसका निर्मान करवाया आपको बताना है कब तो 1905 में ठीक है? तो तीन कोईशन इसे पूछे जाते हैं तीनों आपका क्लियर हो गया अभीना भारत कब अस्टित में आया? अभीना भारत अस्टित में कब आया? ये तो असान है आप सभी जान रहे हैं उसको कब अस्टित में ये आया 1904 में ठीक है? अभीना भारत का गठन कहां हुआ था? अभीना भारत का गठन कहां हुआ था? ये भी गठित क्या गया था? लंडन में अभीना भारत का गठन किसने किया था? अभीना भारत का गठन किसने किया था? ये क्या क्या था वीडी सावर कर के द्वारा किसने क्या था इसका वीडी सावर कर ने इसका अस्थापना किया था ठीक है अगला कुशन है अजाद हिंद फौज का गठन सरपर्थम किसने क्या था अजाद हिंद फौज का गठन सरपर्थम किसने क्या था किसने किया था ये किया था रास बिहारी बोस ने ठीक है अगला कुश्छन के है अगला कुश्छन है अजाद हिंद फौज का गठन सरफरसम कब हुआ था तो रास बिहारी बोस ने इसका स्थाफना किया था और कब किया था 1942 में अगला कुछ ने अजाद हिंद फौज का गठन कहां हुआ था अजाद हिंद फौज का गठन कहां हुआ था तो अजाद हिंद फौज का गठन रास्वियारी बोस्ट के द्वारा 1942 में सिंगापूर में क्या गया था कहां क्या गया था सिंगापूर में ठीक है और 1942 में इसका गठन जरूर हुआ लेकिन कुछ कारण वस ये कमजोर पड़ गया और 1943 में इसको फिर से रीकर्सक्ट किया गया सुभास्टमर बोस के दौरा ठीक है इसलिए बहुत जगा आपको अंसर राजब्यारी बोस के जगर सुभास्टमर बोस भ समानित के आगया था और ये पहले भारतिया थे पहले और स्वेथ ते जिसको साहित का नौबल मुरुसकार मिला था ये भी आपको याद रखना है कब मिला था 1913 में ठीक है किस पुस्तक के लिए गितानजली के लिए अगला कुशन है चंद सेखर वेंकट रमन को बहुत इक जुर्ष ने कि अकशनें अकवर द्वारा दास प्रथा का अंत कव किया गया तो दास प्रथा का अंत कव ड welcoming किया था खर ने तीर्ठी यात्रा कर की समाब्ति कभ गी जेंट से पहले लेकिन अकवर सहसनमें आने के बाद सभाइन, फिर अपने आपकों प्रेटीकोट सैंस से अलग करने में अपुर्डव सब्सक्राइव उसके बाद यह अपना डिज़ेन लेने लगे सबसे पहले विदानों और दासपड़ता कानत किया 62 में और 63 में 53te मौना करको समाप्त कर दिया अगला किसाँआ अकुबर ने जजी आकर कब समाप्त किया था ये किया था 1564 फिक है ये लगातार तीन है आपको याद रखना है बासट त्रेसर चोंसर बासट में दासपर था तीरेसरट में तिरतियात्रा कर और चोंसर ने ज़िया ठीक है अगला कु सेने ब्रितीजकाल में 1859 में रिस्तरा में कॉंसर अच्छा 1859 नहीं होगा अब देखो ऐसे kषिशन कभी ना टाइकिंग एर्र ऐसे कुश्ण के हो जाते हैं 1855 ठीक है 1855 में ब्रितीसकाल में रिस्त्रा में कौन सा उद्योग लगा गया था ये आपको बताने कौन सा उद्योग है जो 1855 में रिस्त्रा में लगा गया था ये मैंने पढ़ा रखा है आपको आपको याद होना चाहिए 1855 में ब्रिटीस काल में पहला जूट उद्योग लगा गया था कौन सा है जूट या पटसन ठीक है इसका उद्योग लगा गया था रिसरा ये वेस्ट बंगल में है और ये भारत का संभब था पहला जूट उद्योग था अलग उसने ब्रिटीस काल में पर्तम लौ इस्पात कारखाना कहां खोला गया था ये खोला गया था कुल्टी में, कहां खुला गया था कुल्टी में खुला गया था, ये भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ ठीक है, ये कुल्टी भी वेस्ट पेंगॉल में ही है, ठीक है अब को इसे ने, ब्रिटीश अमें पर्तम लौह इस पात कारखाना कब खुला था, बताओ अमेरिका अपना सुतंता दिवस कब मनाता है तो अमेरिका अपना सुतंता दिवस 4 जुलाई को मनाता है जली बताओ जी मारकोनी किस देश का नागरिक था जी मारकोनी नाम तो आप सभी जानी रहे हो अब आपको बताना है यह किस देश के नागरिक थे जली बताओ जी मारकोन किस देश के नागरी यह इटली के नागरी कहां के थे इटली के अगला कुछ नहीं अब बोंगाई गॉंगाई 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 ग ठीक है आगला कोईशन है किस चार्टर एक्ट के तहत इस इंडिया कंपनी का भारत में सासन समाप्त हो गया कोईशन को द्यान से पढ़ना है नहीं तो ऐसी कोईशन में आप गलत कर बैठ हो गया Question बोल रहा है किस Charter Act के तहट East India Company का भारत में सासन समाप्त हो गया अगर सासन समाप्त हो गया ये पुछा जाए तो ये होगा 1858 का एक अधिकार समाप्त हो गया ये पुछा जाए तो होगा 1813 का और एक आदिकार चाहिना में कब समाम्स हो गया, यह पूछा जाए है, एटीन, थर्टी, थ्री होगा तो तीनो को आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है? अगला को सेने बॉम डला दर्रा कहां स्थीत है? बॉम डीला दर्रा कहां इस्तीत है जली बताओ एक्जाम में बहुत वार यह पूछा गिया बॉम डीला दर्रा यह अरुनाचल परदेश में इस्तीत है कहां इस्तीत है अरुनाचल परदेश में इस्तीत है अगला कोशिए नहीं माहिम करिक कहा है तो यह मुंबई में इसी ते है कहा है इसी ते है मुंबई में इसी ते है अगला को सेने रुद्र परियाग में अलग नंदा किसे से मिलती है रुद्र परियाग में अलग नंदा किसे मिलती है यह मैंने आपको पढ़ा रखा है बस मैंने आज उलटके आपको पूछा है, मैंने आपको पूछा हुआ था, अलग नंदा जिसके साथ आपको बताना है, वो कहां मिलती है उसके साथ, तो रुद परियाग में अब आपको बताना है, कौन सी नदी है वो, वो है मन्दा किनी जिसके बारे मैं आज आपने बहुत कुछ बढ़ा है ठीक है, तो मन्दा किनी से रुद परियाग में अलग नंदा मिलती है, क्लियर है आपको यह याद रखना है, ओके तो ओके गाईस, तो यहाँ पे आज आपका 50 questions पूरा होता है, और I hope कि आज भी आपने पढ़े के दर कुछ न कुछ सीखा ही होगा, ठीक है सीखने से ज़्यादा मेरा यहाँ पे फोकस रखता है कि आपका जो चीज है वो practice होता जाए, revise होता जाए क्योंकि यह सारे ऐसे questions है कभी ना कभी exam में पूछे जा चुके इसमें से एक भी ऐसा question नहीं है जो आप यह सोचो, जो मैंने खूद बनाया है यह मैंने बस collect किया है, जो कभी ना कभी exam में पूछा गया है, इसलिए मैंने इसका नाम रखा पारब परीग जी की, ठीक है अगर इसमें आपको confidence आ जाना तो आप exam में 60% आराम से कर लोगे 60% कोई भी exam में आप बैटे हो 60% question आप solve कर लोगे अगर इसमें confidence आ जाए और अगर चोड़े exam के मैं बात करूँ तो 60 to 80% question यहां से रहते हैं 60 to 80% यह बहुत बड़ा नुमर होता है 60% में तो आपको selection हो जाता है तो यह चीजे हैं जिसको आपको याद रखनी है और अच्छे से practice करते जाना है जितना मैं पढ़ा रहा हूँ इस session में सबको आपको याद रखना है आप अंदर से एक boost up आपको feel होगा जब आप इस session को पूरा कबर करोगे कम से कम एक से दो मेने तक ठीक है चलिए कल फिसे मिल था अंगले session में Till then take care बाबाए